नमस्कार बहुत सबागते आप सभी काप देखरें स्पेशल रेपोर्ट आपके साथ मैं हूँ मम्ता अतिवारी कॉलकाता रेप एंड मडर केस की गुत्ती सुलजनी की जगा और उलजती दिख रही है 15 दिनों बाद भी देश की सबसे तेश तर्रा जांच एजनसी CBI ठोज सबूतों के लिए हाथ पैर मारती दिख रही है CBI को अब कुल साथ लोगों को जूट पकड़ने वाली मशीन के सामने बैठा रही है जिनसे इनके बयानों में जो विरोदभास है वो क्लियर हो सके हाले कि इसमें भी आज आरोपी संजर रॉय का टेस्ट कल के लिए चाल दिया गया देश सवाल पूछ रहा है कि कौलकता फाइल्स की क्लोजर रेपोर्ट आखिर कब आईगी ये रेपोर्ट देखे दिवारों और बंद दरवाजों के पीछे वो चीखती रही रहम की भीख मांगती रही आखरी सांसों तक लड़ती रही जबकि ना उसने कम कपड़े पहने थे ना वो आधी रात घर से निकली थी ना सुनसान स्राक पर थी उसकी तो गर्दन में जान बचाने वाला आला था थिर्वी उसे नोचा गया खसोटा गया असमत लूटी गई मौद के मुँह में जोग दिया गया हैवानियत की सन्न कर देने वाली कहाणीय The Kolkata Fights देश उबल रहा है देश सवाल पूछ रहा है मांग रहा है डॉक्टर बीटिया का बलातकारी कौठ डॉक्टर बीटिया का का गातिल कौठ डॉक्टर बीटिया के रुफ को कब मिलेगा सुकूard किसी के पास जवाब नहीं है किसी के पास आठ और नौ अगस्त के तरमियानी रात का हिसाब नहीं है क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ क्यो हुआ किसने किया कौन कौन शामील देश की सबसे बड़ी जाज एजेंसी सेंटर बियूर उफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीवी आई परत दर परत तलाश कर रही है केस का रेशा रेशा खंगाल रही है लेकिन सवाल अब भी अनसुल जें पंद्रह दिन बाद कितने मिले सबू कितने मिले गवा कितने दूर रह गए हैं कानून के हाथ तक कोलकाता फाइल्स कोलकाता केस की डिटेल दिखाने से पहले पिडिता के पिटा ने क्या कहा सुनी आपको लगता है कि कहीं न कहीं अस्पताल प्रशासन ने बड़ी चूक की है पहले से तो हमको हस्पिताल के जो डिपार्मेंट है डिपार्मेंट जो है जिसका पस मेरा लेर्की को भेजा था वो ओन ड्यूटी में था एक ओन ड्यूटी में एक जो लेर्का हो या लेर्की जिसके काम करता है जैसे हमारा अंदर तिंचार आदमी काम करता है उसका जो जम्म प्लटना घट जाए तो मेरे हमकों पर जमी दरी पड़ेगा लेकिन उस लोग अभी तक इसके बारे में आज इतना दिन में कोई फोन से भी बत ने जब उनका शब मिलता आपको कितने बजे फोन आया और किसने फोन किया था दोस बज़ के तिपना मिनिट पर खोनाया और उसका बाद हमने किया उसका बाद उसने उधर से भी फीर एक बार खोनाया उनसे बोला मैं एसिस्टेंस पर बोल रहा हूँ आपका लेड़की लगता है स्विसेज कर दी सीबिया या आज साथ किरदारों का पोलिग्राप टेस्ट करा रही है दिल्ली से एक विशेश टीम आकर ये पोलिग्राप टेस्ट को कर रही है जिसमें संजे रॉय इसके लावा पूर्स प्रिंसपल संदीब गोश दो टेनी डॉक्टर एक इंटरन और दो अने स्टाप शा पी आई अपनी जाच फोकस कर रही है नंबर वद आरोपी संजे रॉय जिसे 14 दिनों के लिए जेल भेजा जा चुका है नंबर दो आरजिकर का बुरू प्रिंसिपल डॉक्टर संदीब गोश नंबर ती फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर अरका नंबर चार फॉस्ट इयर ब नंबर साथ अस्पताल का एक और स्टाफ इन सब को पॉलिग्राफिटेस्ट से गुजरना होगा डॉक्टर रेप एंड मडर केस की कड़िया बहुत उलची हुई है CBI का मानना है कि जो भी बयान उसने अब तक दर्च किये हैं उसमें कई बयान ऐसे हैं जिनमें विरोधा भास है CBI ने सुप्रेम कोर्ट में इस बात को लेकर यहां तक दावा किया कि कोलकाता पुलिस ने क्राइम सीन को सुरुक्षित नहीं रखा बड़ा सवाल ये भी है कि CBI ने जिस क्राइम सीन के C.F.S.L. के एक्सपर्ट के जरीये चाच करवाई क्या C.F.S.L. के एक्सपर्ट छुपे हुए सबूत नहीं तलाश कर पा रहे पुर्व प्रिंस्पल संदीप खोश्ट से लगातार पूच ताच करने के बाद फॉलिग्राफिय में जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो इसी से संबद दी थे हैं आपको वार्दाद की खबर किस ने दी? सेमिनार हॉल के पास मरम्मत क्यों कराया? आपने पुलिस को सूचना ततकाल क्यों नहीं दी? संदीब घोश्ट क्या च्छिपा रहे हैं? क्या बता रहे हैं? उमीद है कि पॉलिग्राफिय टेस्ट से दूद का दूद पानी का पानी हो पाएगा लेकिन उस राद क्या हुआ था? इस गुद्धी को समझने के लिए सबसे पहले सिक्वेंस समझना होगा सुत्रों के मुताबिक 8-9 अगस्त की रात वारतात की टाइम लाइन इस तरह से है पीडिता और दो फस्ट येर के छात्र अरका और सौमित्र ने 12 बजे रात को साथ में डिनर किया इसके बाद वो समिनार रूम में गए जहां वो डेर से 2 बजे तक रहे और नीरत चोपड़ा का जैवलीन फाइनल देखा समिनार रूम के सामने स्लिप रूम है जहां डॉक्टर आराम करते ही अलका और सौमित्र स्लिप रूम में गए जबकि पीडिता समिनार रूम में आराम करने लगी गुलाम ने पौने 3 बजे तीसरी मंजिल पर जाने की बात कही जब कि सुधीप ने कहा कि वो इंटर्न रूम में था तीनों कमरे समिनार हॉल, स्लिप रूम और इंटर्न रूम तीसरी मंजिल पर एक दूसरे के बात थे इसलिए सवाल उठ रहे हैं कि चार डॉक्टरों में से क्या किसी एक ने भी समिनार हॉल में उस राद क्या हुआ ये जान पाए CBI चार डॉक्टरों और दो स्टाफ से यही समझनी की कोशिश कर रही है इसलिए जूट पकड़ने वाली मशिन का इस्तेमाल कर रही है इन लोगों से जो सवाल पूशे जा रहे हैं उसकी लिस्ट भी देख लीचे खाना खाने के बाद आप कहां गए क्या आपने पिडिता की चीख सुनी वार्दाद का पता चलने पर आपने क्या किया सवाल है कि पिडिता को आखरी बार जिन्दा देखने वाले चार डॉक्टरों के पॉलिग्राफ टेस्ट से सीवी आई को क्या हासिल हो सकता है और उससे भी बड़ा सवाल है कि सीवी आई के सामने ऐसी कौन सी चुनौती आ गई है जिसके चलते उसे एक दो नहीं बलकि साथ दोगों के पॉलिग्राफ टेस्ट कराने की जरुरत पड़ गई इस वारदात के अगले दिन कोलकता पुलिस ने संजे रॉय को गिरबतार किया था कलकता पुलिस संजे रॉय की गिरबतारी के बाद इस मामले को जितना ओपन एंड शेट मान रही थी सीवी आई को ऐसा नहीं लगता है कलकता पुलिस की नजर में मुख्यारोपी संजे रॉय है लेकिन सीवी आई असली कातिर तक पहुचने के लिए साथ किरदारों का पॉलिग्राफ टेस्ट करा रही है बता दे कि कलकता पुलिस ने सेमिनर हॉल में मिले एक ब्लूटूथ के जरीए अगले दिन संजे रॉय को गिरपतार किया था असल में सीवी आई के सामने सबसे वड़ी चुनोती ये है कि सीवी आई उन्ही सबूतों पर जाज करने के लिए मजबूर है जो कलकता पुलिस से सीवी आई को मिले है जैसे कलकता पुलिस द्वारा लिया गया पिडिता का डिने सेम्पल CBI के एंट्री से पहरे बिडिता के बॉड़ी का पोस्ट माटम हुआ और बाद में अंतिम संस्कार भी कर दिया गया इस वज़े से अब दोबारा सैंपल नहीं लिया जा सकता CBI के पास ना बॉड़ी है नहीं स्पार्ट पर मौजूद पूरे साक्ष मौका ये वारदाद पर एक से जादा लोगों के फुट्प्रिंट्स भी जांच में अर्चन पैदा कर रहे हैं जाहिर है टेक्निकल सबूत जुटाने में भी CBI को दिक्कते आ रही है मतलब सवाल खुम फिर कर वही पहुच जाता है कि क्या आरोपी संजे राही कातिल है या कातिल कोई और है क्या कतल एक से जादा लोगों ने मिलकर किया या कतल संजे राए ने किया और सबूत किसी और ने मिठाए क्या कोलकाता पुलिस के थियोरी CBI के गले नहीं उतर रही CBI की टीम ने मोकाई वारदात का कई बार मुआयना किया यहां तक कि मोकाई वारदात की 3D में पिम्भी की गई ताकि कोई सबूत CBI के हाथ लग पाए CBI सेमिनर हॉल में छुपे अधरश सबूतों को जुटाने की भी कोशिश कर रही है पॉलिग्राफ टेस्ट के डिटेल आपको भी जरूर जानी चाहिए क्योंकि जूट पकड़ने वाली यह मशीन आखिर कितना जूट पकड़ पाती है और कैसे पकड़ती है सबसे पहले जानी की क्या होता है पॉलिग्राफ टेस्ट पॉलिग्राफ एक मशीन है जिसमें व्यक्ति से अटेज किये गए सेंसर से मिलने वाले सिगनल को एक मुविंग पेपर पर रिकॉर्ड किया जाता है इसमें व्यक्ति के शरीर पर 6 सेंसस अटाइच किये जाते ही अब जानिये की क्यों करवाया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट जब आरोपी या संदिग्द पूछ ताच में कुछ छिपाने की कोशिश करता है या अपना बयान बार बार बदल देता है किसका लिया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट अदालत की परमेशन और संदिग्द की सहमती से जाज एजेंसी कर सकती है टेस्ट कैसे काम करता है पॉलिग्राफी मशीन इन्हें रिकॉर्ड करता है सांस लेने की गती, व्यक्ति का पल्स, व्यक्ति का ब्लड प्रेशर, व्यक्ति का पसीना, हाथ पेर का मुवमेट कॉलकाता के सिसले भी उलच गया है कि जिस आरोपिस संजे रॉय को कलकता पुलिस ने गिरिफतार किया उसका कहना है कि वो निर्दोश है उसे भसाया जा रहा है, संजे रॉय की ओकिल का कहना है कि वो पॉलिग्राफिटेस्ट के लिए इसलिए तैयार हुआ क्योंकि सच सामने आ सके लेकिन सवाल है कि क्या संजे सच बोल रहा है, संजे के दोस्त ने उसके वेवहार को लेकर जुकाहा उसे बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है दाडू पीते था, रात को कि अज़ी बहुत कहानिया चल रही है कि यह रेड लाइट एरिया भहुत जाता था यहां का और यह गंदी गंदी वीडियो देखता था पत्णी जो थी एक से ज़्यादा पत्णी थी उसकी बताते हैं हहां पर कोलकता केस की जाज कहीं उलच कर दम ना तोड़ दे इसलिए CBI कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाती है CBI हर एक उस तकनीक का इस्तमाल कर रही है ताकि इस मर्डर मिश्ट्री से परदा उठाया जाए लेकिन इस तरह से इस घटना और इस वारदात ने कोलकता ही नहीं बलकि पूरे देश में आक्रोश की लहर दोड़ा दिये और हर तरफ दरिंदे के लिए फासी और बेटियों के लिए इंसाब की मांग की जारी है सियालदा कोट, कलकत्ता हाई कोट, सुप्रीम कोट जिसने स्वदा संग्यान लिया सब की नजरे सीबी आई जाच पर टिकी हैं सीबी आई कोट में ये क्लियर कर चुकी है कि साच्छों के साथ छेड़ छाड़ किया गया लिहाजा अब सवाल है कि क्या कोलकाता के इसका सच देश के सामने आप आएगा या लंबी जाच